Welcome to Tech Unlock. Next example है हमारा थर्ड एग्जाम्पल। इस वीडियो में देखेंगे हम थर्ड एग्जाम्पल। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा write a Smaco program to find largest of two number. मतलब दो नंबर हम एक्सेप्ट करेंगे और उसमें से जो भी लार्जेस्ट नंबर है वो फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए पहले मैं सभी इंस्ट्रक्शन का मीनिंग लिख लेता हूँ। ये हमारा प्रोग्राम है। यहाँ पे देखिए zero nine zero zero one seven, यानी जीरो नाइन कमांड किस लिए यूज़ होता है आपको पता है, रीड एंड स्टोर। रीड करेगा और जो भी इनपुट होगा, मतलब जो भी हम कीबोर्ड से इनपुट लेंगे वो क्या होंगे, स्टोर होंगे। किस में स्टोर होगा, memory of zero one seven. Zero one seven आप मैंने यहाँ पे एक, आप कोई भी मेमोरी लोकेशन यहाँ पे दे सकते हैं, मैंने ऐसे ही दिया है मेमोरी लोकेशन। सिर्फ आप ये मेमोरी एड्रेस छोड़ के यहाँ पे दूसरा दीजिए, क्योंकि आप एक ही एड्रेस पे दो वैल्यू स्टोर नहीं कर सकते। ठीक है, नहीं तो डेटा आपका ओवर राइट हो सकता है या डेटा लॉस हो सकता है। इस वजह से ये मेमोरी एड्रेस छोड़ के मैंने यहाँ पे दूसरा नंबर लिया है जीरो सेवनटीन। ठीक है, उसके बाद देखिए सेकंड इंस्ट्रक्शन कौन सी है, zero nine. Zero nine nine भी क्या करेगा, read and store. Read and store in M of zero one eight. Memory address of zero one eighteen में क्या करेगा, स्टोर करेगा आपकी सेकंड वैल्यू। पहला नंबर लिया हमने जीरो सेवनटीन में। ठीक है, मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ जीरो सेवनटीन मेमोरी एड्रेस में आपने लिया सपोज वैल्यू ली फोर, ठीक है, और जीरो एटीन एड्रेस में आपने वैल्यू ली फाइव। ठीक है, नेक्स्ट देखिए zero four one zero seventeen, क्योंकि आपको यहाँ पे कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, आपको कंपैरिजन करना है। कंपैरिजन के लिए जीरो सिक्स के लिए क्या ऑपरेशन है, मैंने आपको पहले, इसके पहले जब मैंने आपको इंस्ट्रक्शन समझाए थे ये सभी का एक्सप्लेनेशन दिया था, वहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया था। जीरो सिक्स के लिए पहला ऑपरेंट क्या होता है, ऑलवेज ए रजिस्टर होता है, और सेकंड ऑपरेंट क्या होता है आपका मेमोरी एड्रेस होता है। इस वजह से हमें पहला जो वैल्यू है वो किस में कॉपी करनी पड़ेगी, आपको ए रजिस्टर में कॉपी करनी पड़ेगी। कौन से तभी रजिस्टर में क्या करनी पड़ेगी, कॉपी करनी पड़ेगी। हम यहाँ पे ए रजिस्टर ले रहे हैं। यहाँ पे देखिए जीरो फोर क्या करेगा आपका, मूव टू रजिस्टर करेगा, मूव टू रजिस्टर करेगा, मतलब ए रजिस्टर, ए रजिस्टर में कौन सी वैल्यू कॉपी होगी आपकी, जीरो सेवनटीन की वैल्यू क्या होगी, कॉपी होगी। मतलब यानी यहाँ पे क्या होगा, A register is equals to memory of zero seventeen, यानी move the content of memory of zero seventeen into A register. Okay, उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑपरेशन क्या है आपका जीरो सिक्स, यानी आपको कंपेयर करना है। अब हमने हमारा जीरो सेवनटीन का जो भी जीरो सेवनटीन में जो भी आपकी वैल्यू थी वो हमने कहाँ मूव कर दिया आपके ए रजिस्टर में। इसके बाद हमें क्या कंपेयर करना है आपका ए रजिस्टर और जीरो एटीन, मतलब आपकी first value and second value, और उसमें हम चेक करेंगे कौन सी ग्रेटर है। यहाँ पे देखिए zero six one zero eighteen, मतलब वन मतलब क्या है आपका ए रजिस्टर। ए रजिस्टर किससे कंपेयर होगा, जीरो एटीन से, यानी पहला नंबर होगा फोर और दूसरा होगा फाइव। मतलब यहाँ पे देखिए आपको पता है कंडीशन कोड हम क्या करते हैं, सेट या रीसेट करते हैं। जीरो सिक्स किस लिए यूज होता है, compare register content with operand two And set appropriate condition code. मतलब आपका रजिस्टर कोड किससे कंपेयर होगा, आपके ऑपरेंड टू से, यानी मेमोरी एड्रेस से कंपेयर होगा। और अप्रोप्रिएट कंडीशन कोड क्या होते हैं, सेट होते हैं। आपको पता है आपके स्मैको के हमने हाइपोथेटिकल मशीन में देखा था कि पहला क्या होता है कंडीशन कोड, लेस देन, उसके बाद क्या होता है लेस देन और इक्वल्स टू, उसके बाद इक्वल्स टू, उसके बाद होता है ग्रेटर देन, फिर greater, greater than and equals to, greater than और इक्वल्स टू, उसके बाद होता है लास्ट वाला एनी, जो क्या होता है ऑलवेज वन होता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए कंडीशन कोड क्या है हर एक का, लेस देन का वन है, लेस देन और इक्वल्स टू का टू है, इक्वल्स टू का थ्री है, ग्रेटर देन का फोर है, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू का फाइव है, और एनी का क्या है सिक्स है। अब ये कंडीशन कोड क्या करते हैं, सेट या रीसेट करने का काम कौन करता है आपका जीरो सिक्स, ये इंस्ट्रक्शन या ऑप कोड करता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए पहला, पहला हमारा कोड कौन सा है, ए रजिस्टर, यानी पहली कौन सी वैल्यू कॉपी कंसिडर होगी हमारी फोर। ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ पहले क्या चेक होगा हमारा फोर, ए रजिस्टर यानी क्या चेक होगा फोर, किससे कंपेयर होगा आपके जीरो एटीन से, जीरो एटीन में क्या वैल्यू है आपकी फाइव, मतलब आपका फर्स्ट नंबर यानी इधर एन वन लिख देता हूँ मैं और यहाँ पे एन टू, यानी आपका एन वन किससे कंपेयर होगा आपके एन टू से क्या होगा कंपेयर होगा। यहाँ पे देखिए फर्स्ट कौन सा ऑपरेशन है आपका लेस देन का, लेस देन क्या होगा चेक या सेट या रिसेट होगा, फ्लैग किसको सेट होगा यहाँ पे देखिए फर्स्ट हम चेक करेंगे four is less than five, क्योंकि पहला कौन सा कंडीशन कोड है लेस देन, चेक कीजिए four is less than five, true है या फॉल्स है, ऑब्वियसली ट्रू है, इस वजह से फ्लैग क्या सेट होगा हमारा फ्लैग सेट होगा वन को। उसके बाद देखिए लेस देन और equal to, four is less than और इक्वल्स टू, लेस देन नहीं है, सॉरी लेस देन है लेकिन इक्वल्स टू नहीं है, फिर भी एक कंडीशन ट्रू है, इस वजह से ये फ्लैग क्या सेट होगा वन को सेट होगा। उसके बाद देखिए four is equals to five, equals to है क्या four is equals to five नहीं है, इस वजह से ये सेट क्या होगा जीरो को सेट होगा। ठीक है, उसके बाद देखिए four is greater than five, greater than है क्या नहीं है, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू नहीं है, और एनी का ऑलवेज क्या सेट होता है ऑलवेज वन ही होता है, ये कभी चेंज नहीं होता। ठीक है, यहाँ पे देखिए फ्लैग के क्या सेट हो गए हैं, लेस देन का वन और लेस देन और इक्वल्स टू का वन सेट हो गए हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसमें क्या होगा फ्लैग सेट और रीसेट होगा। ठीक है, कौन सी कौन सी चेक होगी, N one and N two क्या होगा चेक होगा, N one and N two. N one में कौन सी वैल्यू है आपकी ए रजिस्टर की, और एन टू में कौन सी वैल्यू है आपकी मेमोरी ऑफ जीरो एटीन की। ठीक है, उसके बाद देखिए जीरो सेवन, जीरो सेवन क्या करेगा branch on condition. Branch on condition मतलब यहाँ पे आप कंडीशन चेक करेंगे, यहाँ पे क्या होती है कंडीशन चेकिंग होती है, क्या होती है कंडीशन चेकिंग।
यानी अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो डायरेक्टली क्या करेगा, जो भी मेमोरी एड्रेस होगा उस पर क्या करेगा, जंप करेगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए zero seven four zero zero seven. अब फोर कंडीशन कोड किसका है, मैंने आपको बताया था सिर्फ जीरो जीरो सेवन इस ऑप कोड के लिए ऑपरेंड वन क्या होता है, कंडीशन कोड होता है। सिर्फ जीरो सेवन इस कंडीशन कोड के लिए, सॉरी जीरो सेवन इस ऑप कोड के लिए ऑपरेंड वन क्या होता है, कंडीशन कोड होता है। बाकी सभी के लिए हम जनरली क्या कंसिडर करते हैं, मतलब क्या होता है, रजिस्टर होता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए फोर है, फोर मतलब क्या है, greater than, greater than check कर रहे हैं तो चेक कीजिए ग्रेटर देन ट्रू है या फॉल्स है। ऑब्वियसली जीरो मतलब क्या है, फॉल्स है, मतलब रीसेट है, इस वजह से यहाँ पे जंप होगा क्या, नहीं। मतलब ये क्या कंडीशन चेक करेगा, if N one is greater than N two, greater than क्यों करेगा, क्योंकि कंडीशन कोड कौन सा यूज़ किया है, फोर, मतलब क्या चेक कर रहा है, ग्रेटर देन के लिए। If N one is greater than N two, if N one is greater than N two, then क्या चेक करेगा, देन अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो क्या होगा, then go to zero zero seven, memory of zero zero seven. यहाँ पे देखिए N one is greater than N two अगर होगा तो डायरेक्टली क्या गो टू होगा, मतलब कहाँ पे जंप होगा, जीरो जीरो सेवन को। यहाँ पे देखिए N one is greater than N two, यानी फोर कंडीशन आपकी क्या होनी चाहिए, ट्रू होनी चाहिए, क्योंकि हमने ऑलरेडी क्या किया है, सेट या रीसेट कर दिए हैं। एन वन और एन टू का क्या किया है, कंपैरिजन किया है, किया है हमने ऑलरेडी, किस कंडीशन कोड से, जीरो सिक्स से। अब डायरेक्टली हम चेक कर रहे हैं फोर इस कंडीशन कोड से। ठीक है, इस ऑप कोड से हमने चेक किया है, अब फोर से हम क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली चेक कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए ग्रेटर देन का क्या है, फ्लैग क्या है, जीरो सेट है, इस वजह से ये जंप होगा क्या, नहीं होगा। मतलब डायरेक्टली यहाँ इसके बाद कौन सी, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होगा, नेक्स्ट ऑपरेशन होगा। मतलब इस कंडीशन, इस इंस्ट्रक्शन में कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं होगा, मतलब जंप होगा क्या, नहीं। मतलब अगर गो टू नहीं हुआ तो एल्स एग्जीक्यूट नेक्स्ट, एल्स क्या होगा, Execute next instruction. Next instruction क्या होगी आपकी, एग्जीक्यूट होगी। अगर गो टू नहीं हुआ, मतलब कंडीशन अगर फॉल्स हो गई तो क्या होगा, एग्जीक्यूट नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, मतलब इसके बाद जो इंस्ट्रक्शन आएगी वो हम क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए one zero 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 eighteen, मतलब यहाँ पे क्या कर रहा है, जीरो एटीन प्रिंट कर रहा है। जीरो एटीन में क्या वैल्यू है आपकी, फाइव, मतलब प्रिंट रिजल्ट, रिजल्ट डायरेक्टली क्या कर रहा है, प्रिंट कर रहा है। Print result that is zero eighteen, memory of zero eighteen. यहाँ पे देखिए दोनों में से कौन ग्रेटर है, ऑब्वियसली फाइव क्या है, ग्रेटर है, इस वजह से वो क्या कर रहा है, जीरो एटीन में क्या कर रहा है, डायरेक्टली प्रिंट कर रहा है। Zero eighteen memory location directly print कर रहा है। और मैंने आपको बताया था प्रोग्राम में जब भी आपका रिजल्ट प्रिंट करे या ऑपरेशन होने के बाद आपको स्टॉप करना पड़ता है, इस वजह से ये कोड दिया है जीरो जीरो का। जीरो जीरो क्या करता है, stop the execution, stop the execution.
ठीक है, ये दो कोड आपके रन नहीं होंगे। आपके किस कंडीशन के लिए, फोर एंड फाइव इस वैल्यू के लिए। सपोज हमने वैल्यू एक्सचेंज कर दी, मतलब हमने वैल्यू दे दी फाइव एंड फोर, सपोज हमने वैल्यू दे दी फाइव एंड फोर, तब क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए ए रजिस्टर में हमारी कोई वैल्यू नहीं है, हम कंसिडर करते हैं, और ठीक है, और यहाँ पे मैं सेपरेट लिख देता हूँ ए रजिस्टर। ठीक है, यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए अगर हमने वैल्यू दे दी five first value and N two की वैल्यू क्या दे दी हमने फोर, यानी एन वन की वैल्यू दे दी फाइव और एन टू की वैल्यू दे दी हमने फोर। एन वन मतलब क्या है आपका मेमोरी ऑफ सेवनटीन और एम टू मतलब क्या है, एन टू मतलब मेमोरी ऑफ एटीन। ठीक है, सेवनटीन में वैल्यू गई आपकी फाइव एंड एटीन में वैल्यू गई आपकी फोर। अब देखिए सेवनटीन की वैल्यू किस में कॉपी होगी आपके ए रजिस्टर में, मतलब यहाँ पे देखिए एन वन की वैल्यू कहाँ कॉपी होगी आपके ए रजिस्टर में, मतलब फाइव कहाँ कॉपी होगा आपके ए रजिस्टर में। उसके बाद देखिए zero six one zero eighteen, मतलब आपका ए रजिस्टर किससे कंपेयर होगा जीरो एटीन से। ए रजिस्टर यानी आपका फाइव, फाइव किससे कंपेयर होगा आपके जीरो एटीन से। जीरो एटीन मतलब जीरो एटीन में कौन सी वैल्यू है अब फोर वैल्यू है, फाइव एंड फोर कंपेयर होगा, मतलब इसके पहले क्या नंबर थे फोर एंड फाइव थे, अब क्या है फाइव एंड फोर। अब देखिए zero six one zero eighteen ये क्या करेगा, कंडीशन कोड सेट या रिसेट करेगा। अब यहाँ पे देखिए फाइव एंड फोर इनका क्या होगा, कंपैरिजन होगा। चेक कीजिए five is less than four. अब यहाँ पे देखिए मैं दूसरा लिखता हूँ, यहाँ नीचे लिखता हूँ five is less than four, true है या फॉल्स है, ऑब्वियसली क्या है फॉल्स है, इस वजह से ये कंडीशन कोड क्या सेट होगा जीरो होगा। फाइव इज लेस देन और इक्वल्स टू फोर, ये भी क्या है फॉल्स है, लेकिन इक्वल्स टू क्या होगा, इक्वल्स टू भी फॉल्स होगा। लेकिन इसके बाद देखिए greater, five is greater than four, ये क्या है ट्रू है, इस वजह से ये क्या सेट होगा, क्या सेट होगा वन। उसके बाद देखिए फाइव इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू फोर, ये भी क्या होगा सेट वन होगा, क्योंकि दोनों में से एक कंडीशन क्या है ट्रू है, ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, इक्वल्स नहीं है लेकिन ग्रेटर है, इस वजह से ये क्या होगा ट्रू होगा। और उसके बाद देखिए एनी ऑलवेज क्या होता है वन होता है। यहाँ पे देखिए हमारे न्यू कंडीशन कोड क्या है zero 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 one one one, यानी ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल्स टू का क्या हो गया है वन हो गया थे, लेकिन इससे पहले वन था क्या, नहीं था, पहले जीरो था। अब देखिए यहाँ पे सेट किया, लेकिन आप क्या करेंगे, हम चेक करेंगे। अब यहाँ पे क्या चेक होगा, N one is greater than N two. अब देखिए एन वन की वैल्यू क्या है हमारी फाइव और एन टू की वैल्यू क्या है हमारी फोर। चेक कीजिए N one is greater than N two, क्योंकि हम क्या चेक कर रहे हैं फोर, फोर मतलब क्या है greater than, four condition code किसका है ग्रेटर देन का। चेक कीजिए five is greater than four, obviously ये कंडीशन कोड क्या था वन सेट हुआ था, इसका मतलब क्या है ये ट्रू है, वन है मतलब ट्रू है, मतलब ये कंडीशन कोड या ये कंडीशन क्या है ऑब्वियसली ट्रू है। ट्रू होने के बाद हम कहाँ जंप करेंगे जीरो जीरो सेवन को। यहाँ पे देखिए इस इंस्ट्रक्शन के बाद हमारा कौन सा एग्जीक्यूट होगा कंडीशन, हम क्या एग्जीक्यूट करेंगे, ज़ीरो ज़ीरो सेवन की जो भी कंडीशन है ज़ीरो ज़ीरो सेवन इस मेमोरी एड्रेस को क्या करेंगे हम, जंप करेंगे। अब ये ज़ीरो ज़ीरो सेवन में जो भी एड्रेस है, जो भी इंस्ट्रक्शन है, वो क्या होगी, एग्जीक्यूट होगी। यहाँ पे देखिए one zero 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 seventeen, ये क्या कर रहा है, प्रिंट कर रहा है, रिजल्ट प्रिंट कर रहा है। Print result that is memory of zero seventeen, memory of zero seventeen. अब यहाँ पे देखिए ज़ीरो सेवनटीन में क्या वैल्यू थी आपकी, फाइव थी। फाइव क्या होगा, प्रिंट होगा, यानी आपका जो भी लार्जर नंबर होगा वो क्या हो रहा है यहाँ पे, प्रिंट हो रहा है। और लास्ट को क्या है, स्टॉप दी एग्जीक्यूशन। समझ में आ रहा है? अगर पहली वैल्यू हमारी अगर स्मॉलर है और सेकंड वैल्यू अगर हमारी ग्रेटर है तो क्या एग्जीक्यूट होगा हमारा, ज़ीरो एटीन प्रिंट होगा, मतलब दूसरी वैल्यू क्या होगी, प्रिंट होगी। चेक करने के बाद, मतलब ए रजिस्टर में कॉपी करके हम ये सब फ्लैग सेट या रीसेट करते हैं और उसके बाद चेक करके हम क्या करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। मतलब पहले अगर वैल्यू होगी फोर एंड फाइव तो क्या एग्जीक्यूट होगा, ज़ीरो एटीन एग्जीक्यूट होगा और प्रोग्राम स्टॉप होगा। लेकिन सेकंड टाइम में हमारी क्या वैल्यू हमने ली, फाइव एंड फोर ली। फाइव एंड फोर लेने की वजह से आपका ग्रेटर देन का फ्लैग क्या सेट हो गया, वन को सेट हो गया और ये ट्रू हो गया। ट्रू होने की वजह से ये डायरेक्टली क्या हुआ, जंप हुआ। पहले क्या होता था, ये जंप नहीं होता था क्योंकि वैल्यू क्या थी, फॉल्स थी। इस वजह से ये डायरेक्टली उसके नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो भी है, मतलब ज़ीरो ज़ीरो फोर के बाद ज़ीरो ज़ीरो फाइव क्या होता था, एग्जीक्यूट होता था। लेकिन अब ये वैल्यू ट्रू है, इस वजह से क्या हो रहा है, जंप हो रहा है। कहाँ तक, ज़ीरो ज़ीरो सेवन इस मेमोरी एड्रेस को क्या हो रहा है, जंप हो रहा है। और जंप होने के बाद डायरेक्टली आपका रिजल्ट क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है, जो क्या है आपकी हायर वैल्यू है, आपकी ग्रेटर वैल्यू है, जो किसमें स्टोर है, आपके ज़ीरो सेवनटीन में स्टोर है। यही था प्रोग्राम। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो फिर से वीडियो देखें, आई एम श्योर कि आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब देखेंगे हम इसके आगे एक एग्जांपल देखेंगे जिसमें थ्री नंबर लेंगे और थ्री नंबर में हम लार्जेस्ट नंबर क्या करेंगे, फाइंड आउट करेंगे। नेक्स्ट एग्जांपल है हमारा largest of three number. Write a Smaco program to find largest of three number. Three number का हम smaco program मतलब थ्री लार्जेस्ट नंबर में से हम फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए जीरो ट्रिपल जीरो से लेके जीरो सिक्सटीन तक हमारे टोटल सेवनटीन इंस्ट्रक्शन है। ठीक है, और वो हम देखेंगे कि कैसे काम करते हैं। ठीक है, हम पहले मीनिंग लिख लेते हैं और बाद में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे देखिए ट्रिपल जीरो क्या करेगा, रीड करेगा एंड स्टोर करेगा, read and store N one. N one क्या करेगा, मतलब नंबर वन किस में स्टोर होगा आपके जीरो सेवनटीन में, memory of zero seventeen, memory of zero seventeen में आपकी एन वन की वैल्यू क्या होगी, स्टोर होगी। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जीरो सेवनटीन में क्या होगा आपका, एन वन की वैल्यू स्टोर होगी, जीरो सेवनटीन मतलब एन वन। ठीक है, उसके बाद देखिए जीरो एटीन में क्या होगा, एन टू की वैल्यू स्टोर होगी। ठीक है, एन टू की वैल्यू किसमें स्टोर होगी आपकी, जीरो एटीन में। एन वन, एन टू और एन थ्री की वैल्यू आप किसमें स्टोर कर रहे हैं, जीरो नाइनटीन में। तीन वैल्यू क्यों ले रहे हैं आप, क्योंकि आपको लार्जेस्ट ऑफ थ्री नंबर निकालना है, मतलब तीन नंबर में से आपको लार्जेस्ट निकालना है, ठीक है। उसके बाद देखिए पहला नंबर हम किसमें कॉपी कर रहे हैं, हमारे ए रजिस्टर में। जीरो सेवनटीन किसमें कॉपी करेंगे हम, ए रजिस्टर में, ठीक है। हमने सपोज जीरो सेवनटीन में नंबर लिया वन, जीरो एटीन में लिया टू और जीरो नाइनटीन में लिया थ्री, ठीक है। किसमें हम लेंगे अब, ए रजिस्टर लेंगे और ए रजिस्टर में कौन सा कॉपी करेंगे हम, हमारा नंबर कौन सा कॉपी करेंगे, जीरो सेवनटीन का नंबर क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। क्या है वो, वन। वन क्या किया हमने, स्टोर किया। मतलब यहाँ पे A register is equals to क्या होगा, आप वो थ्योरी लिख सकते हैं कि content copy from memory zero seventeen to A register. इसमें क्या होगा operation, A register is equals to memory of zero seventeen. Zero seventeen में आ गया आपका ए रजिस्टर। क्यों? क्योंकि आपको जीरो सिक्स करने के लिए यहाँ पे वन होता है, मतलब रजिस्टर होता है, इस वजह से हमें एक नंबर की वैल्यू क्या करनी पड़ती है, कॉपी करनी पड़ती है आपके ए रजिस्टर में। उसके बाद देखिए जीरो सिक्स, जीरो सिक्स क्या करता है आपका, कंपेयर करता है। कंपेयर यानी आप फ्लैग सेट या रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास कितने फ्लैग है, लेस देन है, लेस देन और, ठीक है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लेस देन और equals, equals to, greater than, greater than और इक्वल्स टू, और लास्ट का होता है एनी, एनी ऑलवेज वन होता है, उसे कंसिडर करने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए लेस देन, फर्स्ट कंडीशन हम चेक करेंगे लेस देन के लिए। यहाँ पे देखिए ये फर्स्ट कंडीशन के लिए हमने वैल्यू ली है। यहाँ पे देखिए zero six one zero eighteen. अब यहाँ पे क्या चेक होगा, क्या क्या चेक होगा यहाँ पे, N one and N two, क्योंकि जीरो सेवनटीन की वैल्यू किसमें है, वन में है, वन यानी ए रजिस्टर में है, और जीरो एटीन मतलब आपका N two, N one and N two क्या होगा, कंपेयर होगा। कंपेयर होने के बाद क्या होगा, सेट या सेट और रीसेट होगी किसकी वैल्यू, आपके कंडीशन कोड की। आपके कंडीशन कोड की वैल्यू क्या होगी, सेट या रीसेट होगी। कंडीशन कोड आपको पता है, इसका वन है, इसका टू, इसका थ्री, इसका फोर और इसका सिक्स है। अब यहाँ पे देखिए एन वन और एन टू की क्या होगी, कंपेरिजन होगा। अब यहाँ पे चेक कीजिए एन वन में क्या वैल्यू है आपकी, जीरो सेवनटीन, मतलब वन, वन और किसका कंपैरिजन होगा, एन टू का। एन टू का मतलब क्या है, टू, मतलब आपका वन और टू का क्या होगा, कंपैरिजन होगा। चेक कीजिए less than, one is less than two, क्या है, ट्रू है, इस वजह से क्या होगा, ये फ्लैग सेट वन होगा, ठीक है, ट्रू है इस वजह से वन होगा। उसके बाद देखिए लेस देन और इक्वल्स टू, ये भी क्या होगा, वन होगा। उसके बाद देखिए इक्वल्स टू, इक्वल्स टू क्या होगा, फॉल्स होगा। उसके बाद ग्रेटर देन, ग्रेटर देन भी क्या होगा, फॉल्स होगा, मतलब रीसेट होगा। यहाँ पे देखिए फिर ग्रेटर देन और इक्वल्स टू भी क्या है, फॉल्स है, इस वजह से जीरो होगा और एनी ऑलवेज वन ही रहता है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए जीरो सेवन, जीरो सेवन क्या करता है, चेक करता है आपका कंडीशन कोड, और अगर ट्रू है तो डायरेक्टली कहाँ जंप करता है आपके मेमोरी एड्रेस को। अब यहाँ पे देखिए फोर चेक कर रहा है, फोर कंडीशन कोड किसका है आपके ग्रेटर देन का है, मतलब क्या कंडीशन चेक हो रही है एन वन और एन टू में, N two is great, N one is greater than N two, ये कंडीशन क्या हो रही है, चेक हो रही है। If N one is greater than N two then क्या होगा, गो टू किस पर जंप करेगा, जीरो इलेवन को, मेमोरी ऑफ जीरो इलेवन का क्या होगा, जंप होगा। अदरवाइज क्या होगा, उसकी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो होगी वो एग्जीक्यूट होगी, ठीक है। अदरवाइज क्या होगा, उसकी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो भी होगी वो एग्जीक्यूट होगी। यहाँ पे देखिए फोर, फोर यानी क्या है, ग्रेटर देन, ग्रेटर देन क्या है यहाँ पे जीरो है, मतलब कंडीशन क्या है ये फॉल्स है। फॉल्स होने की वजह से जंप होगा क्या जीरो इलेवन को, जीरो इलेवन इस मेमोरी एड्रेस को जंप होगा क्या, नहीं होगा। डायरेक्टली कौन सा एग्जीक्यूट होगा आपका नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन क्या है zero four one zero eighteen. इसका क्या मतलब हुआ, जंप नहीं होगा, इसका क्या मतलब हुआ, अगर वो जंप होता तो हम क्या करते, थर्ड वैल्यू चेक करते। इसका क्या मतलब हुआ कि आपका एन वन क्या है, एन टू से ग्रेटर देन नहीं है। इसका क्या मतलब हुआ, आपका एन टू क्या है, ग्रेटर है एन वन से। इस वजह से अब हमें कौन कंपेयर करना पड़ेगा, मतलब इन दोनों में से ग्रेटर कौन सा निकला, आपका एन टू। ये कंडीशन फॉल्स हो गई, इसका मतलब एन टू क्या है आपका ग्रेटर है। अब हमें क्या कंपेयर करना है, एन टू कंपेयर करना है किससे, एन थ्री से, क्योंकि एन वन क्या हो गया है हमारा स्मॉल निकल गया है। अब यहाँ पे देखिए हम हमारे एन टू किस में कॉपी करेंगे, हमारे ए रजिस्टर में कॉपी करेंगे। वही लिखा है यहाँ पे zero four one zero eighteen. क्या होगा, एन टू यानी जीरो एटीन आपका कहाँ कॉपी होगा, ए रजिस्टर में। जीरो एटीन देखिए क्या है आपका एन टू, कहाँ पे कॉपी होगा आपके ए रजिस्टर में, यानी यहाँ पे वन की वैल्यू क्या होगी, टू होगी, मतलब वैल्यू ओवर राइट होके यहाँ पे क्या होगा, टू आएगा ए रजिस्टर में, ठीक है। A register is equals to क्या होगा यहाँ पे, मेमोरी ऑफ जीरो एटीन, ठीक है। उसके बाद देखिए अब हमें फिर से कंपेयर करना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि हमें एन टू और एन थ्री इन दोनों में से हमें जो लार्जेस्ट है वो फाइंड आउट करना है, N two and N three में से, ठीक है। एन टू हमने कॉपी कर लिया ए रजिस्टर में, अब ए रजिस्टर और एन थ्री क्या करेंगे हम, कंपेयर करेंगे। एन थ्री किस में है आपके, जीरो नाइनटीन में है, तो क्या कंपेयर करेंगे हम, zero six one zero nineteen. यहाँ पे क्या होगा, N two and N three क्या होगा, कंपेयर होगा, ठीक है, कंपेयर होगा और फ्लैग सेट एंड रीसेट हो गए, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब फ्लैग क्या सेट हो गया हमारे, चेक कीजिए एन टू और एन थ्री। यहाँ पे देखिए एन टू की क्या वैल्यू है हमारी, एन टू की वैल्यू क्या है हमारी टू, एन टू क्या है हमारा टू, और एन थ्री क्या है हमारा थ्री। एन टू यानी ए रजिस्टर में जो वैल्यू है वो क्या है, एन टू की वैल्यू है, और थ्री यानी हमारा एन थ्री, ठीक है। यहाँ पे देखिए इन दोनों में से चेक होगा, चेक कीजिए two and three, two two is less than three, क्या है ये कंडीशन, ट्रू है या फॉल्स है, ऑब्वियसली क्या है, ट्रू है।
इस वजह से क्या सेट होगा फ्लैग आपका वन। उसके बाद देखिए two is less than और इक्वल्स टू थ्री, क्या है, ट्रू है। उसके बाद two is equals to three false है, ग्रेटर देन भी क्या है, फॉल्स है, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू भी फॉल्स है, और एनी वन होता है, ठीक है। अब देखिए, अब ये सेट करने के बाद हम क्या करेंगे, चेक करेंगे। चेक करने के लिए कौन सा कोड है, जीरो सेवन। जीरो सेवन यानी ब्रांच ऑन कंडीशन। ये क्या करता है, चेक करेगा। कौन सा कंडीशन कोड चेक कर रहा है, ये वन का चेक कर रहा है। वन यानी क्या है आपका, लेस देन। अब ये जो नई वैल्यू है वो चेक करेगा, जो पुरानी वैल्यू है वो चेक नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने कंडीशन कोड क्या कर दिए है, फिर से सेट या रीसेट कर दिए हैं। तो देखिए अब यहाँ पे, यहाँ पे हम कौन सा कंडीशन कोड चेक कर रहे हैं, वन। वन यानी लेस देन। लेस देन क्या है, ट्रू है। ट्रू होने की वजह से मतलब यहाँ पे क्या होगा, N two is less than N three. If N two is less than N three then go to memory of zero thirteen. इसका क्या मतलब हुआ इस इंस्ट्रक्शन का, अगर N two is less than N three है, लेस देन क्यों लिया है, क्योंकि यहाँ पे वन लिया है। अगर N two is less than N three है तो कहाँ पे जंप होगा, जीरो थर्टीन इस मेमोरी एड्रेस पे, यानी यहाँ पे क्या होगा, जंप होगा। चेक कीजिए N one is less than N three है क्या, लेस देन चेक कीजिए, लेस देन क्या है, वन है, यानी N one is less than N three, ये क्या है कंडीशन, ट्रू है। ट्रू होने के बाद ये कहाँ पे जंप करेगा, डायरेक्टली जीरो थर्टीन पे, यानी यहाँ पे देखिए जीरो सेवन से ये कहाँ जंप करेगा, डायरेक्टली जीरो थर्टीन पे। और जीरो थर्टीन पे क्या प्रिंट कर रहा है, जीरो नाइनटीन प्रिंट कर रहा है। इसका क्या मतलब हुआ, N, N one is less than N three ये ट्रू है, इसका क्या मतलब होगा आपका, एन थ्री क्या है, ग्रेटर है। तो हमें क्या प्रिंट करना है, एन थ्री, एन थ्री क्या करना है, प्रिंट करना है। एन थ्री किसमें है आपके, जीरो नाइनटीन में। तो इस इंस्ट्रक्शन में वही किया है, डायरेक्टली क्या कर रहे हैं हम, प्रिंट कर रहे हैं रिजल्ट। रिजल्ट क्या कर रहे हैं, प्रिंट कर रहे हैं, that is memory of zero nineteen. Zero nineteen क्या किया हमने, प्रिंट किया। और जीरो नाइनटीन में क्या वैल्यू है, हाई लार्जेस्ट वैल्यू है। वन टू थ्री में से लार्जेस्ट कौन सी है, जीरो नाइनटीन। तो डायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, वही प्रिंट कर रहे हैं। जंप करने के बाद क्या कर रहे हैं, प्रिंट कर रहे हैं। और उसके बाद देखिए डायरेक्टली हमारा एग्जीक्यूशन क्या होगा, स्टॉप होगा, स्टॉप दी एग्जीक्यूशन। अब यहाँ पे देखिए अगर हमने ये वैल्यू अलग दिए होते, मतलब अगर यहाँ पे होता थ्री, ठीक है, ये एक एग्जाम्पल हो गए, ये एक कंडीशन हो गई, ठीक है। अब हम सेकंड कंडीशन यहीं पे देखते हैं, ठीक है। सेकंड कंडीशन, अगर मैंने वैल्यू दी होती यहाँ पे थ्री सेकंड वैल्यू और थर्ड वैल्यू दी होती हमने टू, तो अब यहाँ पे क्या होता, यहाँ पे देखिए हमने जीरो एटीन कॉपी कर लिया होता ए रजिस्टर में, मतलब थ्री यहाँ पे कॉपी हो गया होता। अब यहाँ पे देखिए अब क्या होता, मतलब जब हम ये कंडीशन कोड चेक करेंगे वन कॉमा जीरो Zero six one zero nineteen, यानी यहाँ पे क्या चेक होगा, N two and N three check होगा। अब यहाँ पे देखिए एन टू क्या है आपका थ्री है और एन थ्री क्या है आपका टू है, मतलब टू और क्या होगा चेक, थ्री चेक होगा। और ये टू वैल्यू किसमें सेव होती है आपके ए रजिस्टर में, मतलब आपका ए रजिस्टर किसमें चेक होगा, ए रजिस्टर चेक होगा आपके जीरो नाइनटीन इस वैल्यू से, मतलब आपके टू से। थ्री का थ्री क्या होगा आपका टू से कंपेयर होगा। ये कौन सी कंडीशन चेक कर रहे हैं हम, सेकंड कंडीशन। अब यहाँ पे देखिए क्या होगा, three is less than two, क्योंकि यहाँ पे देखिए वन और जीरो नाइनटीन कंपेयर कर रहे हो और सेट और रीसेट करेंगे हम। यहाँ पे देखिए सेकंड कंडीशन, यहाँ पे देखिए three is less than two, three is less than two क्या है, फॉल्स है, इसलिए जीरो आएगा। लेस देन और इक्वल्स टू क्या होगा, फॉल्स, जीरो आएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए इक्वल्स टू भी जीरो आएगा, लेकिन ग्रेटर, ग्रेटर क्या आएगा, वन आएगा। और उसके बाद देखिए ग्रेटर के बाद भी क्या होगा, उसके बाद में ग्रेटर देन इक्वल्स टू भी क्या आएगा, वन आएगा, क्योंकि ग्रेटर नहीं, ग्रेटर है इक्वल्स टू नहीं है फिर भी, इस वजह से वन आया। और ये ग्रेटर देन और इक्वल्स टू वन आने के बाद, सॉरी इक्वल्स टू यहाँ पे जीरो और ग्रेटर देन वन, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू वन और एनी वन ही होता है, ठीक है। फ्लैग हमने सेट कर दिया। इसके बाद क्या होगा देखिए जीरो सेवन क्या चेक कर रहा है, वन, वन यानी क्या कर रहा है आपका लेस देन चेक कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए लेस देन, लेस देन का क्या सेट हो गया है, जीरो, मतलब N two is less than N three, ये कंडीशन क्या होगी, फॉल्स होगी। फॉल्स होने की वजह से ये जंप करेगा क्या, जीरो थर्टीन को, जीरो थर्टीन को जंप नहीं करेगा। डायरेक्टली कौन सा इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा हमारा, हमारा one zero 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 eighteen, मतलब इसके आगे का जो भी इंस्ट्रक्शन है वो एग्जीक्यूट होगा। यहाँ पे क्या कर रहा है, प्रिंट रिजल्ट कर रहा है, ठीक है। क्या प्रिंट कर रहा है, यम ऑफ जीरो एटीन। आप चेक कीजिए यम ऑफ जीरो एटीन में क्या वैल्यू है, थ्री वैल्यू है। यह हम सेकंड एग्जाम्पल देख रहे हैं, थ्री वैल्यू है, ठीक है। यम ऑफ जीरो एटीन में वैल्यू है हमारी थ्री, इस वजह से यहाँ पे देखिए यम ऑफ जीरो एटीन क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए वन थ्री एंड टू इन तीनों में से हाईएस्ट नंबर कौन सा है, थ्री है, इस वजह से हमारा जीरो एटीन में जो भी रिजल्ट है वो क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है, इस कंडीशन के फॉल्स होने के बाद, ठीक है। समझ में आ रहा है। पहले हमने चेक किया था, हमने जंप करके किया था क्योंकि ये कंडीशन ट्रू आई थी, क्योंकि हमारा कंडीशन में यहाँ पे टू था, यहाँ पे थ्री था, लेकिन अब क्या है, सेकंड कंडीशन है, सेकंड में यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे टू है, इस वजह से क्या हो रहा है, डायरेक्टली प्रिंट हो रहा है। और लास्ट को आपका इंस्ट्रक्शन है प्रोग्राम स्टॉप करने के लिए, स्टॉप दी एग्जीक्यूशन। अब ये स्टॉप क्यों करना पड़ता है हमें हर बार, यहाँ पे देखिए अगर हमने स्टॉप नहीं किया तो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन क्या होगी, वन जीरो से नेक्स्ट जो भी होगी वो भी एग्जीक्यूट होगी, उसके बाद वन जीरो की, मतलब फिर से मल्टीपल रिजल्ट आपके आ सकते हैं। इस वजह से हमें सिर्फ अपना लार्जेस्ट नंबर ही प्रिंट करना है और उसके बाद हमें प्रोग्राम स्टॉप करना है, इस वजह से हमें ये स्टॉप कोड लिखना पड़ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए फिर हमारा जीरो इलेवन नंबर का कोड कब रन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम तीसरी कंडीशन देखेंगे, आप प्रैक्टिस कीजिए, मैं सिर्फ आपको लॉजिक बताता हूँ। अगर हमने एन वन की वैल्यू ले ली थ्री, एन टू की वैल्यू ले ली हमने टू और एन वन की वैल्यू ले ली हमने वन। यहाँ पे देखिए एन वन की वैल्यू क्या है, थ्री है, और एन टू की वैल्यू क्या है, टू है, मतलब N one is greater than N two, ये क्या होगा, ट्रू होगा। और ट्रू होने के बाद हम कहाँ जंप करेंगे, ये कंडीशन अगर ट्रू हो गई, फोर यानी आपका greater than, N one is greater than N two यानी three is greater than two, ये अगर ट्रू हो गया तो वो कहाँ जंप करेगा, डायरेक्टली जीरो इलेवन को। और जीरो इलेवन को जंप करने के बाद क्या करेगा, नेक्स्ट वैल्यू क्या करेगा आपकी, चेक करेगा, और उसके बाद क्या करेगा, जीरो नाइनटीन में क्या करेगा आपका, प्रिंट करेगा। अगर ये कंडीशन में चेक करेगा और फिर से जंप की ज़रूरत है तो जंप करेगा और प्रिंट करेगा। यहाँ पे देखिए कोई भी एक ही वैल्यू आपकी क्या हो रही है, प्रिंट हो रही है। यहाँ पे देखिए वन ज़ीरो से एक तो ज़ीरो एटीन प्रिंट होगा, वन ज़ीरो से एक तो ज़ीरो नाइनटीन प्रिंट होगा, नहीं तो वन ज़ीरो से ज़ीरो सेवनटीन प्रिंट होगा। हर इंस्ट्रक्शन के बाद हमने क्या यूज़ किया है, स्टॉप यूज़ किया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ एक ही वैल्यू प्रिंट करनी है और ये अरेंजमेंट ऐसे की है क्यों कि आपका लार्जेस्ट नंबर आता है और सिर्फ एक ही आपका जो भी लार्जेस्ट नंबर है वो आने के बाद आपका प्रोग्राम डायरेक्टली क्या हो जाता है, स्टॉप हो जाता है, ठीक है। आप ये थर्ड कंडीशन आप खुद से चेक कीजिए, ये फ्लैग सेट और रीसेट कीजिए, ये हमने फ्लैग लिखे हैं वन ज़ीरो जो भी है हमने फ्लैग लिखे हैं, तो आप ये एन वन की यानी ज़ीरो सेवनटीन, ज़ीरो एटीन और ज़ीरो नाइनटीन, ये तीनों वैल्यू आप, अ, तीनों वैल्यू कंसिडर करके आप चेक कीजिए। आपका जो ये है, ये जो पोर्शन है जीरो सिक्स नंबर का, ये क्या हो जाएगा फिर काम करेगा, मतलब ये पोर्शन भी क्या होगा, ये पोर्शन क्या होगा फिर एग्जीक्यूट होगा। मतलब एट ए टाइम आपका सिर्फ क्या होता है, एक तो ये पोर्शन एग्जीक्यूट होगा, नहीं तो ये होगा, नहीं तो ये होगा, तीनों में से कोई तो भी एक ही क्या होता है, प्रिंट होता है, ठीक है। तीनों एक साथ प्रिंट नहीं होते क्यों, या तीनों एक साथ वर्क नहीं करते, ठीक है। ठीक है, प्रोग्राम ऐसे अरेंज किया है कि एट ए टाइम आपका आउटपुट सिर्फ एक ही आता है और एक ही पार्ट क्या होता है, एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आया तो फिर से वीडियो देखें, आई एम श्योर कि आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये थर्ड एग्जाम्पल आप प्रैक्टिस कीजिए या आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, मतलब बिना किसी रेफरेंस के, ठीक है, सिर्फ इस इंस्ट्रक्शन कोड से, और ये मीनिंग आप खुद लिखते जाइए। ये जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे उसकी इस मीनिंग से ही आपके इस प्रोग्राम का भी प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। तो कंपेयर और ब्रांच और कंडीशन के हमने दो एग्जांपल देखे, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और कंडीशन कोड ये आपको पता है और ये फ्लैग सेट और रीसेट करने का आपको आना चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, थैंक यू.